बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम viewers, welcome to Sam info club. Ji viewers, तो आज हम बनाने जा रहे हैं butt mutton karahi recipe. तो इसके लिए मैंने लिया है एक प्रेशर कुकर। सबसे पहले प्रेशर कुकर में मैं ऐड कर रही हूँ वन के जी मटन बोन। मैंने बोनलेस मटन लिया है, आप हड्डी वाला मटन भी ले सकते हैं। तो इसमें दो अदद मैं ऐड कर रही हूँ मीडियम साइज़ की कटी हुई अनियन और तीन से चार अदद इसमें ऐड कर रहे हैं टमाटर के। टमाटर को मैंने एक टमाटर को फोर पीसेस में कट कर लिया है और इसमें मैं ऐड करूँगी दो चम्मच अदरक और लहसुन का पेस्ट और छः छः से सात अदद मैं ले रही हूँ इसमें कटी हुई बारीक हरी मिर्च और एक चम्मच इसमें लूँगी मैं नमक, जस्ट सिर्फ टेस्ट के लिए आधी से भी कम चम्मच सुरख मिर्च की और वन चम्मच इसमें मैंने लिया है हल्दी पाउडर का। तो एक चम्मच एक ग्लास मैंने इसमें पानी का ऐड कर दिया और इसे तकरीबन 20 मिनट के लिए हमने प्रेशर लगा दिया है। तो 20 मिनट हमारे हो गए हैं। 20 मिनट के बाद हमने प्रेशर खोला तो हमारा गोश्त बहुत अच्छे से गल चुका है, हमारी कढ़ाई के लिए बिल्कुल रेडी हो चुका है। तो अब हम इसे शिफ्ट करेंगे एक कढ़ाई में। तो चूँकि हम कढ़ाई बना रहे हैं तो इस वजह से हमने अपने मटन को गला लिया है अच्छे से प्रेशर में और अब हम इसे भुनाई के लिए कढ़ाई में शिफ्ट कर रहे हैं। तो इसलिए अब हम इसमें ऐड करेंगे तकरीबन 100 ग्राम बटर। 100 ग्राम बटर ऐड कर रहे हैं क्योंकि बटर आपने बिल्कुल भी स्किप नहीं करना। इसकी जो butt mutton karahi है इसकी स्पेशलिटी ही यही है कि इसमें ये इसकी भुनाई जो है वो बटर और देसी घी से की जाती है। तो अगर आपके पास देसी घी है तो आप शुरू में बटर की जगह पर देसी घी भी डाल सकते हैं और अगर आपके पास दोनों चीज़ें हैं तो थोड़ा सा पहले आप बटर डालेंगे, बाद में देसी घी। और अगर आपके पास देसी घी नहीं है तो आप मक्खन को शुरू में ही 200 ग्राम डाल सकते हैं। हमने 100 ग्राम डाला है क्योंकि हमने बाद में देसी घी ऐड करना है इस वजह से। तो इसमें हम ऐड कर रहे हैं अदरक कटी हुई, बारीक कटी हुई, साथ में मैंने इसमें ऐड किया है एक चम्मच ज़ीरा पाउडर और दो चम्मच मैंने इसमें सूखा धनिया पाउडर ऐड किया है। और साथ ही मैं इसमें तीन चम्मच ऐड कर रही हूँ काली कुटी हुई मिर्च के। काली मिर्च का आपने पाउडर बिल्कुल भी नहीं लेना, आपने इसको थोड़ा थोड़ा मोटा सा पीसना है ताकि इसका जो टेस्ट है वो बहुत ही ज़बरदस्त आता है इस तरह कुटी हुई मिर्च डालने से। क्यों चूँकि जो ये बट कढ़ाई है ये काली मिर्च में ही इसकी पकाई की जाती है और साथ इसकी जो स्पेशलिटी है ना, ये बट कढ़ाई जो ख़ास नाम है ये इसी वजह से मशहूर है कि ये देसी घी में इसकी बुनाई की जाती है और काली मिर्च डाली जाती है। तो हम भी इसमें इस इस तरीके से ही काली मिर्च ऐड करेंगे। तो अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ दो चम्मच देसी घी के। तो देसी घी डालकर हम इसकी फिर से भुनाई करेंगे और देसी घी के साथ ही इसका जो टेस्ट है वो बहुत ही लाजवाब और कमाल का टेस्ट आता है। ट्रस्ट मी, आप भी इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। ये इसके, इसका टेस्ट दूसरी कढ़ाइयों से बहुत ही डिफरेंट होता है। देसी घी की वजह से और काली मिर्च की वजह से एक लाजवाब किस्म का इसका टेस्ट आता है। साथ ही मैं इसमें 50 ग्राम मलाई ऐड कर रही हूँ, क्योंकि जो रेस्टोरेंट में बनाते हैं वो सेम इसी तरीके से बनाते हैं जिस तरीके से मैं आपको बनाकर दिखा रही हूँ। तो एक 50 ग्राम हमने इसमें मलाई ऐड की है। जो ये मलाई यानी कि जो क्रीम होती है मिल्क पैक की, सादा क्रीम वो वाली। तो साथ ही अब अब हमारी भुनाई हो चुकी है। अब मैंने इसमें कटी हुई बारीक अदरक, हरी मिर्चें और धनिया ऐड किया है। और, और ये इसकी बहुत ही मज़े की खुशबू आ रही है और इसका एक टेस्ट बहुत ही कमाल का टेस्ट होता है। आप इसे घर की बनी हुई रोटी के साथ भी सर्व कर सकते हैं और बाहर से नान मंगवा के रोगनी नान और रायते के साथ सर्व कर सकते हैं। बहुत ही कमाल की खुशबू और टेस्ट होता है, लाजवाब किस्म का। आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा और अपने घर वालों को खिलाइएगा, प्यार से बनाकर खिलाइएगा। इसकी तो बात ही और है, प्यार से बने हुए खाने की तो बात बे वो बेमिसाल खाना होता है जो।